हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कुछ प्रश्नों को जो कि आपकी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं और ये पहले भी एसएससी एलडीसी के एग्ज़ाम में आ चुके हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात है कि जो प्रश्न है आपके दोनों, ये आपके स्थानीय मान और अंकित मान से जुड़े हुए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि जो आपको उत्तर देना है वो घाती संकेतन के रूप में देना है। पहला है आपका कि ये जो नंबर लिखा हुआ है आपके सामने, इसमें छः का स्थानीय मान क्या होगा। तो देखिए कि ये जो हमारा जो नंबर है ये छः, ये भारतीय गणना प्रणाली के हिसाब से कौन से स्थान पर आता है, इसको जानने के बाद ही हम ये बता सकते हैं कि छः का स्थानीय मान क्या होगा, क्योंकि वो जिस स्थान पे आता होगा हम उसके लिए उस नंबर से गुणा कर देंगे। जैसे अगर कोई नंबर इकाई पे आता है तो एक से गुणा कर देते हैं, दहाई पे आता है तो दस से, सैकड़े पे आता है तो सौ से, हज़ार पे तो हज़ार से, दस हज़ार पे आता है तो दस हज़ार पे। इस तरीके से हम गुणा करके उस अंक का स्थानीय मान निकाल लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, लाख, दस लाख और करोड़। तो ये हमारा जो छः है वो एक करोड़ पर आ रहा है। तो इसका मतलब है कि हम इसका स्थानीय मान निकालने के लिए एक करोड़ से गुणा कर देंगे। एक करोड़ में होते हैं सात जीरो, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। तो ये हमारा हो जाएगा छः के पीछे सात जीरो, या फिर आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, क्योंकि हमें जो यहाँ पे उत्तर देना है ये ये सभी देखिए यहाँ पे कि ये घाती संकेतन में है, तो हमें उत्तर भी अपना घाती संकेतन में ही निकालना होगा। तो इसका उत्तर ये हो जाएगा, तो मतलब कि हमारा सी ऑप्शन करेक्ट है। इसके बाद दूसरा सवाल देखिए, इस संख्या में आपको छः का अंकित मान निकालना है, ज्ञात करना है। तो आपका जो स्थानीय मान निकालने का तरीका है वो ये होता है कि भारतीय गणना प्रणाली के हिसाब से आप किसी अंक का स्थान ज्ञात कर लेते हैं और फिर उसमें स्थान के हिसाब से नंबरों का गुणा कर दिया जाता है, जैसे मैंने आपको ऊपर बताया। लेकिन अंकित मान निकालते समय हमें क्या करना होता है कि जो नंबर है केवल वही लिख देना होता है कि उस पूरे नंबर में, उस पूरी संख्या में जो वो अंक है वो क्या है, बस वही लिख देना होता है। तो छः में जो छः का अंकित मान है वो छः ही होगा। तो हमारा डी ऑप्शन करेक्ट है। यहाँ पे आपके पास एक संख्या है दो हज़ार चार सौ चौबीस और इसमें दो के स्थानीय मानों का जोड़ कितना होगा आपको ये बताना है। तो देखिए दो हज़ार चार सौ चौबीस, तो इसमें एक ये दो है और एक ये दो है आपके पास, तो इसमें इन दोनों के स्थानीय मानों का जो जोड़ होगा वो आपको बताना है। तो सबसे पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए कि स्थानीय मान कैसे निकालते हैं। तो देखिए ये इकाई पे, ये दहाई पे और ये सैकड़ा और ये हज़ार। तो किसी भी संख्या के अगर अंकों का हमें स्थानीय मान निकालना होता है तो हमें सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि वो जो अंक है जिसका हमें स्थानीय मान निकालना है संख्या में, वो भारतीय गणना प्रणाली के हिसाब से कौन से स्थान पे आ रहा है। तो देखिए ये कहाँ पे आ रहा है, दहाई पे, और ये कहाँ पे आ रहा है, हज़ार पे। तो दहाई वाली संख्या को हम दस से गुणा कर देते हैं और हज़ार वाली संख्या को एक हज़ार से गुणा कर देते हैं। तो देखिए दहाई की संख्या को हम दस से गुणा कर देते हैं और हज़ार की संख्या को हम हज़ार से गुणा कर देते हैं तो यह आ जाएगा आपका बीस, यह आ जाएगा आपका दो हज़ार। और इन दोनों को अब हमें जोड़ देना है क्योंकि हमसे जोड़ पूछा गया है। तो दो हज़ार और बीस को अगर हम जोड़ते हैं तो हमारे पास आएगा दो हज़ार बीस। तो हमारा देखिए कौन सा उत्तर सही है, डी वाला। डी वाला जो हमारा ऑप्शन है दो हज़ार बीस सही है। तो मैं आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी हो, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें ताकि आपको ऐसी वीडियो आगे भी मिल।